Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं charAt method, equalsIgnoreCase method and then indexOf method, right. Previous video में हमने डिस्कस किया था कि इक्वल्स मेथड क्या होता है and double equal to operator क्या होता है and then compare to method हमने विथ एग्जांपल कवर किया था। Very very important for the interview purpose. आप जब कहीं जावा की प्रोफाइल पे इंटरव्यू देने जाते हो तो स्ट्रिंग से क्वेश्चंस पूछा ही जाता है और आपसे ये पूछा जा सकता है what is difference between equals method and double equal to operator. Very very important, ठीक है। तो हमने एग्जाम्पल विथ एग्जाम्पल डिस्कस किया था प्रीवियस वीडियो में। अगर जहां आपका छूट गया था आप प्रीवियस वीडियो एक बार देख लो। चलो, ये सारी प्री डिफाइंड मेथड्स हैं, ठीक है ना, स्ट्रिंग क्लास के प्री डिफाइंड मेथड्स हैं। सो 25 प्लस मेथड है जो we will methods हैं, we will discuss one by one, ठीक है। चलिए, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कैरेट मेथड, ठीक है ना, and then equalsIgnoreCase method and third one is indexOf method. अब देखो ये बेसिकली कैरेट मेथड क्या काम करता है। बेसिकली देखो मैंने डेफिनेशन लिखा है, string charAt functions returns the character located at the specified index. जो इंडेक्स नंबर देंगे हम और उसका वो क्या करेगा, कैरेक्टर उस इंडेक्स नंबर पे कौन सी कैरेक्टर है उसको वो प्रिंट करेगा, उसको रिटर्न करेगा, ठीक है ना। चलिए देखते हैं प्रैक्टिकल। तो मैं यहाँ पे एक फाइल बना लेता हूँ, स्ट्रिंग str4.java। चलिए अब यहाँ पे 4.java, उसके बाद हम यहाँ पे क्लास बना लेते हैं। क्लास का नेम दे दिया माई स्ट्रिंग, कुछ भी दे सकते हो, एंड then main method. चलिए अब यहाँ पे हम कोई स्ट्रिंग ले लेते हैं, स्ट्रिंग s1 equal to, मैंने यहाँ पे लिखा जावा। देखो अब इसके अंदर मुझे, सॉरी ये क्या करना, हाँ चलो देखो अब मुझे क्या करना है, प्रिंट करवाना है यहाँ पे system.out.println, मैंने यहाँ पे लिखा s1 dot charAt, ठीक है, कैरेट इंडेक्स नंबर 2 पे। देखो यहाँ पे 2 पे क्या हो जाएगा, देखो 0 से स्टार्ट होता है इंडेक्स नंबर, ठीक है, एरे का 0 1 2, 2 पे क्या आना चाहिए आपका, वी आना चाहिए। चलिए कंपाइल करके एक बार चेक करते हैं क्या आता है, इंडेक्स नंबर 2 पे कौन सी वैल्यू है। तो हम कंपाइलर ओपन कर लिए। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, डेस्कटॉप पे चले जाते हैं, क्योंकि डेस्कटॉप पे मेरा फोल्डर है, तो डेस्कटॉप पे फोल्डर जावा नाम का फोल्डर है। फिर हम इसको कंपाइल कर लेते हैं, स्ट्रिंग str3.java file का नेम है, जावा 3 नहीं 4 है, 4.java। देखते हैं कंपाइल्स फाइन। क्लास का नेम है आपका Java and then my string.
चलिए तो देखिए यहाँ पे we print हो रहा है। क्लियर है पॉइंट, डन। तो ये बेसिकली जो इंडेक्स नंबर आप पास करोगे उस इंडेक्स नंबर पे कौन सी कैरेक्टर है उसको वो रिटर्न करेगा, प्रिंट करेगा। I hope clear है, ठीक है। चलिए ये मैंने एग्जांपल यहाँ पे नोट कर दिया। अब दूसरा है आपका equalsIgnoreCase method. अब ये क्या करता है, देखो यहाँ पे मैंने डेफिनेशन लिखा है, string equalsIgnoreCase method determines the equality of two strings ignoring their case, ignoring their, मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसको, हाँ, इग्नोरिंग their case. अब केस का मतलब देखो अपर और lower case doesn't matter with this method, ठीक है। मतलब जो आप लोअर केस में दोगे तो वो इग्नोर, लोअर केस में कोई का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया मैंने स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट और कंपेयर कर रहा हूँ अपर केस के साथ, ठीक है, तो वो इग्नोर कर देगा उसकी केसेस को, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इसको थोड़ा, और रिटर्न कर देगा बुलियन वैल्यू। जैसे मैंने यहाँ पे लिया है क्या, देखो यहाँ पे स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट S1 में मैंने जावा स्टोर किया है, ठीक है, और बुलियन वैल्यू रिटर्न करेगा तो मैंने boolean b equal to S1 dot, आपका मेथड का नेम क्या था, इक्वल इग्नोर केस, चलिए equalsIgnoreCase, चलिए, और यहाँ पे पास कर दिया मैंने, यहाँ पे पास कर दिया कैपिटल जावा। तो देखो ये कैपिटल जावा, तो ये इग्नोर कर देगा केस को और ये दोनों सेम कंटेंट हो जाएगा। इस केस में आपका रिटर्न क्या कर देगा, ट्रू, ठीक है। इस केस में आपका ट्रू रिटर्न होनी चाहिए। चलिए देखते हैं कंपाइल करके, कंपाइल्स फाइन, रन करते हैं। ये क्या प्रिंट हो रहा है आपका, वी क्यों, अच्छा सॉरी, तो हम यहाँ पे बी को प्रिंट करा लेते हैं ना, बी को रेफरेंस वेरिएबल हमारा है। चलिए अब फिर से कंपाइल करते हैं, कंपाइल्स फाइन, देखो यहाँ पे ट्रू आ रहा है, ठीक है ना, क्लियर है पॉइंट। अगर जब मैं कंटेंट अलग दे देता हूँ, देखो कंटेंट डिफरेंट दे देता हूँ तो उस केस में आपका फॉल्स आएगा। जैसे मैंने यहाँ पे तो आपका S2 लिया और S2 के अंदर जो है आपका जावा नाम का कंटेंट है, ये स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट है, ठीक है, S2, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने लिख दिया, यहाँ पे जावा के जगह मैंने लिख दिया मावा, ठीक है, मावा लिख दिया, और मैंने यहाँ पे B1 इसका रेफरेंस वेरिएबल और यहाँ पे भी B1। तो इस केस में देखो आपका तो केस इग्नोर करेगा, कंटेंट तो अलग अलग है, और हमने डिस्कस किया था इसे जस्ट प्रीवियस वीडियो में ठीक है, कि हमने डिस्कस किया था। इक्वल्स मेथड जो होता है ना, वो वैल्यूज कंपेयर करता है उन दो ऑब्जेक्ट्स का, ठीक है ना। दोनों ऑब्जेक्ट जो, चाहे वो ऑब्जेक्ट आपका हीप मेमोरी के अंदर हो या आपका एससीपी मेमोरी के अंदर स्टोर हो, तो वो ऑब्जेक्ट्स, दोनों ऑब्जेक्ट्स के अंदर कंटेंट सेम है कि नहीं, वो चीजें चेक करता है इक्वल्स मेथड, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो कंटेंट्स अलग हो गया, क्लियर है पॉइंट। इस केस में आपका फॉल्स आ जाएगा। चलिए देखते हैं, देखो नीचे वाला फॉल्स आ गया, क्लियर है। I hope clear कि आपका इक्वल इग्नोर केस मेथड किस तरीके से वर्क करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका indexOf मेथड। ये क्या करता है, ये बेसिकली आप यहाँ पे कोई कैरेक्टर पास करोगे इस मेथड के अंदर और वो रिटर्न करेगा उसका इंडेक्स नंबर, ठीक है। तो देखो string index of method returns the index of first occurrences of a sub string, ठीक है, और अ कैरेक्टर, ठीक है, क्लियर पॉइंट। और इसकी जो मेथड होता है हम लोग डिस्कस ही कर लेंगे, इसको यहाँ से हटा दो। चलिए प्रैक्टिकल डिस्कस करते हैं। अब मैंने यहाँ पे जावा लिखा है, ये चीजें हटा दो, एक सेकेंड, ये हटा दो, चलिए हटा दिया। अब मैंने यहाँ पे लिखा system.out.println and then s1 dot index of, और मैंने यहाँ पे पास किया 2। जस्ट अभी जो हमने यहाँ पे इंडेक्स सॉरी यहाँ पे पास करना है आपको कैरेक्टर, तो इसका इंडेक्स आपका प्रिंट होगा। तो हमने v लिखा तो इंडेक्स 2 आना चाहिए हमारा, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए देखते हैं, कंपाइल्स फाइन, देखो यहाँ पे 2 आ रहा है, क्लियर। अब इसमें 2 a है, अगर जहां मैं इस तरीके से दे दूं, यहाँ पे मैं फिर से इसको प्रिंट कराता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ a। अब ये किस वाले ए को प्रिंट करेगा, तो ये करेगा फर्स्ट वाले को, सेकंड वाले को जो सेकंड ए है उसका इंडेक्स नंबर नहीं बताएगा ये। चलिए देखते हैं, देखो ये फर्स्ट वाले का बता रहा है। अगर जहां आपको सेकंड वाले इंडेक्स, सेकंड वाले बेसिकली जो ए है उसका भी इंडेक्स नंबर जानना है, तो यहाँ पे मेथड आपका यूज होता है लास्ट indexOf मेथड, ठीक है, indexOf मेथड, और मैंने यहाँ पे पास कर दिया ए। तो लास्ट indexOf मेथड कितने नंबर इंडेक्स पे है, थर्ड नंबर इंडेक्स पे, तो ये आउटपुट आना चाहिए 213। चलिए देखते हैं कंपाइल करके, देखो 213, I hope clear है, ठीक है। तो ये है आपका indexOf मेथड, ठीक है। तो ये सब पूछा जाता है इंटरव्यू में, इसको आप लोग नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, क्लियर है पॉइंट, डन। तो आज हमने डिस्कस किया, इस वीडियो में डिस्कस किया हमने क्या किया, तो फर्स्ट charAt मेथड क्या होता है, equalsIgnoreCase method, and third one is Index of method with practical, ठीक है। इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, ठीक है। बहुत सारे मेथड है, we will discuss. मैंने जैसे बताया आपको 25 प्लस मेथड्स है, अभी तो हम लोग 10 प्लस मेथड्स कवर किए हैं, और भी मेथड है, जैसे मैंने यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिखा दूं, लेंथ मेथड, रिप्लेस मेथड, ये सारी मेथड है। We will discuss one by one. After completing this method we will cover a interview questions, ठीक है, जैसे 1 to 10, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इनमें से कोई ना कोई पूछा ही जाता है इंटरव्यू, तो we will discuss one by one practical, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट आफ्टर कंप्लीटिंग मेथड्स, ठीक है, डन। तो आप लोग क्या करो, इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, ठीक है। एंड लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो यार। मिलते हैं next video, thank you, bye bye.